नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए गर्मी की ठंडी ठंडी रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपको बेहद पसंद आएगी और पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी है और फटाफट बन जाएगी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत करिएगा। जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे तब आप इसे बनाए बिना रह नहीं पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दही ले लिया है और दही को इस तरह से मिक्सर से या मथनी से आप मथ लीजिए। इसका एकदम स्मूथ बैटर की तरह बना लेना है। तो मैं यहाँ पे जो मथनी होती है उससे इसको मथ लूँगी अच्छी तरह से। जैसे पाँच मिनट तक हम इसको खूब मथ लेंगे ताकि ये एकदम क्रीमी क्रीमी हो जाए। एकदम स्मूथ दही बना लेनी है। तो देखिए इसी तरह का हमें दही को एकदम स्मूथ बना लेना है। तो देखिए हमारी दही अच्छी तरह से एकदम स्मूथ बन चुकी है। अब हम इसमें कुछ खास चीज़ मिलाएंगे, जिसके लिए मैंने तवा गरम कर लिया है और उस पर हम हरी धनिया को डाल करके इसको रोस्ट कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा मात्रा में धनिया को रोस्ट करके स्टोर करना चाहते हैं तो इस तरह से तवे पे रोस्ट करके और उसका पाउडर बना करके एयर टाइट डब्बे में भर करके आप उसे स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी ज़रूरत हो धनिया डालने की, अगर आपके पास नहीं हो तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अब हम कुछ खास मसाले को मिक्स कर लेंगे। तो हम इसे बनाने के लिए लेंगे एक चम्मच काला नमक और यहाँ पे मैं दो चम्मच चीनी पाउडर ले रही हूँ। चीनी, साबुत चीनी नहीं लेनी है, चीनी का पाउडर लेना है तो मैं दो चम्मच डालूँगी। और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और आधा चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर लेंगे, लाल मिर्च कूटी हुई। अगर ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो आप हरी मिर्च को भी आप इसमें डाल लीजिएगा। तो इस सारे मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही झटपट बनने वाली है और एक बार आप इस वीडियो को देख लेंगे तो बनाए बिना तो रह ही नहीं पाएंगे। हर दिन इसे बनाएंगे और हर दिन खाएंगे और ठंडा ठंडा खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और जो हम धनिए को रोस्ट करके रखे थे उसे हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे, जिससे इसका फ्लेवर बहुत टेस्टी हो जाएगा। अब हम इसमें सारे मसालों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो गर्मी के सीज़न में अक्सर खाने में कोई स्वाद नहीं आता है, हर खाना फीका फीका लगता है। तो खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए क्यों ना हम इसे बनाएं और खाने के साथ इसे सर्व करें, तो बहुत ही टेस्टी लगता है और बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा। फ्रेंड्स, आप इसे कभी भी झटपट बना करके आप इसे फ्रिज में कई दिनों तक रख सकते हैं और खा सकते हैं, ये ख़राब होने वाला नहीं है। तीन चार दिन तक आप इसे यूज कर सकते हैं बना करके।
तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम खीरे को बारीक जैसे ग्रेट कर लिए हैं और उसका सारा पानी हम निकाल दिए हैं और इसमें हम इसको मिक्स कर देंगे। अभी इसमें बहुत कुछ मिलाना है ख़ास चीज़, जिससे कि इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। अब हम बॉयल आलू लेंगे जिसको छोटे-छोटे पीसेस में काट लिए हैं, उसको डालेंगे और कुछ वेजीज इसमें डालेंगे। आप अपने पसंद की सारी सब्जियां इसमें डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बारीक प्याज और टमाटर डाली हूँ और थोड़ा सा धनिया पाउडर हम इसमें और डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आपके एक कमेंट से हम ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और बहुत खुशी मिलती है कि हमारी वीडियो कहां-कहां से लोग देख रहे हैं और हमारी वीडियो को पसंद करते हैं। अब हम इसमें थोड़ी धनिया पत्ती, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और भुना जीरा पाउडर ऊपर से इसमें डाल देंगे, जिससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसे ठंडा करके भी खा सकते हैं। ठंडा ठंडा तो ये गर्मी के दिन में और भी टेस्टी लगेगा। तो आप इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए फ्रेंड्स। तो इसी तरह से हम लगातार आपके लिए नई नई वीडियो लाते रहेंगे फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.